बच्चे को दूद पिला रही हधनी के लिए सेहतमन्द और पॉष्टिक खुराक बनाए रखना जरूरी है। बहुत छोटे होने के बावजूद, नियो जैसे बच्चे रोज अपनी मा का लगभग 12 लीडर दूद पी सकते हैं। और तकरीबन दो साल की उम्र तक वे इसी पोशन पर निर्भर करते हैं। मा का दूद हासिल करने के लिए बच्चे अपने मुग का इस्तेमाल करते हैं। इतनी छोटी उम्र में इनकी सून की मांसपेशिया इतनी मजबूत नहीं होती, कि ये उसे बड़े हाथियों की तरह इस्तेमाल कर सकें। बच्चों को अपनी सून के इस्तेमाल को नियंतरित करने का तरीका सीखने में कई महीने लग जाते हैं। ये सीखते समय से पता चलेगा कि सून कई सामाजिक क्रिया कलापों में भी एहम भूमी का निभाती हैं। जैसे अभिवादन करने में एक दूसरे को सहलाने में और मा और बच्चे के बीच प्यार दुलार में मा का दूध छोड़ने पर हाथी के बच्चों का पहला ठोस आहार धास और नर्म पौधों का होता है। सून को कारगर धंग से चलाने का तरीका बिकसित करने में वक्त लगता है। लेकिन आम तोर पर दिन भर खाने में व्यस्त रहने वाले हाथी इसमें माहिर हो जाते हैं।